ग्ले देवा दिरेव श्री आधिनाथ भगवाने की जै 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 गोले श्री चंदाप्र भगवाने की जै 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 गोले चिंता मनी पारशिना त भगवाने की बुले शन्त श्रोमनी गुराचार श्री विद्या शागर जी महराज एकी जहें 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 बुले परमपूज मुनिश्री एकसाट प्रमार शागर जी महराज एकी बुले परमपूज मुनिश्री एकसाट अरें शागर जी महराज एकी शत्त और संस्क्रती का सजा भव वितान कदम मिलाकर चल पड़ी धर्म और विज्ञान आत्म विकाश का दिवशदन जैन शिद्धानतों की विज्ञानिक प्रोक्षाला जहां बुलेगा समोशरण और जहां पंचैतन सेली में अदभूत अतिसे कारी जिनाले ग्यानमंदिर का निमाण हो रहा है एंशे तीरतराज शम्बेशेकर की तलटी में इस्तित गुणायतन परिसर से शंका शमधान का कारिकम हम और आप प्रार्म करें उसके अपूर्व गुणायतन और शिरिशेवायतन परिवार आपका हार्दी का अबिनन्दन स्वागत करता है और आईए हम और आप टीवी चैनल का बहुचर्चित विश्वशिद शंका शमधान का कारिकम हम और आप प्रार्म करें उसके पूरो प्रते दिन की भाती पारश चैनल और प्रमाणिक एप के माद्दें से जिस कारिकम को देख और शुन रहे हैं उन सवी की ओर से और पूरे भारत वर से जो स्रावक्ष्रावी का इस महानुष्टान में उपस्तित हुए हैं उन सवी की ओर से परमपुज मुनिवर के नमोस्तू हे मुनिवर नमोस्तू और आए शंकाश मधान का कारिकम हम और आप प्रयालम करें उश्क्योपूर्व जिननोंने गुनाईतन का अवलोकन किया अनभाव केंद्र का अवलोकन किया और महाँ पर जो कार चल रहे हैं उनको देखने के बाद जिनके भाव गुनाईतन से जुड़ने के हुए है उन सुधी सरावकों को वियामतित करूँगा वियाएंगे परंपोज मुरीवर के स्रीचेड़ में नमन करते हुए गुर्वन्दा का शवाग प्रात करेंगे और हमारे गुनाईतन प्रिवार का शम्मान शियुकार करेंगे शर्परताव जिनके शुड़न दान देने का शवाग प्रात किया है शारंगा राजिन जेन वार्शी शोलापुर और शीक्रम्बे शिर्मति सरोज ज्यांचेंजी दीपक नमिता प्रभादेवी बाकलिवाल मुंबई वे आएंगे शारंगा राजन जेन वाहीं से नमुस्तू करते आशुरात प्रात करें और मैं अमंतित कर रहा हूँ शिर्मति सरोजी बाकलिवाल सापरिवार वे आएंगे परंपुज मुनिवार के स्रीचरों में नमान करते हुए गुरुवन्दा का स्वभाग प्रात करेंगे और उनके शंबान के लिए मैं आमंतित करूँगा गुनायतन मंत्री स्रीमति चेंद्रकलाजी पाटनी राची और स्रीमति शीतल लाधानी वक्षरा गुजरात ये दोना आएंगे और हमारी शुण दान जिनों दिया उनका शंबान का करिकम शंपन करेंगे और इशी करम में जिनोंने निर्मार निदी सुजरने का सभाग प्रात किया है मैं नामों की घोष्टना करूँगा और मैं चाहूँगा अपने इस्थान में खड़े होके आप आशिरवाद प्रात करेंगे श्री मती शंतोज जैन अनुराग आमित जैन शुल्तानपूर अपने इस्थान में खड़ो के आशिरवाद प्रात करें श्री शुरेश चंजी जैन अनुज कुमार जैन देहरादून श्रीमती चंदा देवी श्री राजकुमार मनीश कुमार जी जैन रानोली वाले शुरत अपने इस्तान में खड़ो के आशिरवात प्रात करेंगे श्री वशंत रतन शा, श्रीमती उज्जुला वशंत जैन वड़ोद्रा और अविशेक पारशवाई जैन मिलन सोस्राइटी एहमदाबाद जोरदात ताली वजय करने का शम्मान करें जिन्नोंने निर्मार जिदी से जुड़ने का आश्र शवाग प्रात किया है वहीं से खड़ोंके नमस्तु करेंगे आश्र बात तात करेंगे और निर्मार शार्ती की रूप में जिन्नोंने जुड़ने का शवाग प्रात किया है वहीं से खड़ोंके आश्र बात करेंगे जिन्नोंने निर्मार शार्ती की रूप में जुड़ने का शवाग प्रात किया है वे आएंगे परंपुज मुनिवर के स्रीच रूप में नमन करते हुए गुरुबंद्ना का शवाग प्रात करेंगे और उनके शम्मान के लिए मैं आमंतित करूँगा शिर्मानी शन्रक्षक बीर कुमार भरत महता गुलवरगा वे आएंगे हमारे शम्मानी निर्मार शार्ती का शम्मान का कारिकम शंपन करेंगे शिर्मान बीर कुमार भरत महता इशी करम में सूत दार की रूप में जिनने जड़ों का शभाग पात किया है उनके नामों की घोठना कर रहा हूँ शीरमती मीना, राजेंद्र, केशोर वर्षा, आशिना, आन्याजेन, वाकलीवाल, मुंबई अगर उपस्तेत हैं तो वे आएं हमारे गुणायतना परिवार का शम्मान शुकार करें और इनके शम्मान के लिए मैं आवंत्रित करूँगा हमारे मुख मंडल पन्याजक परिवार से शिर्मान शन्रक्षा परिवार से सेट उत्तम जी परिवार के दोना शुपत्र अनराग अनुज कटनी ये आएंगे और हमारे शम्मान शिर्मति मीना, राजेंद, केशोर वर्षा, आशिना, आन्याजेन, वाकलीवाल, मुंबई का शम्मान का कारिकम शंपन करेंगे आए और शिर्मति मीना, राजेंद, कुमार आजाए और इनके शम्मान के लिए अनराग अनुज कटनी और आए इस शिकरम में शूत रधार से इस्तम के रूप में जुड़ने का जिनने शवाग प्राद किया है शेट अन्राग अनुज कटनी ये दोनों हमारे शूत्रधार का शम्मान का कारिका हम शंपन कर रहे है शेरोमने शनक्षब गुणायतन परिवार और शूत्रधार से इस्तम के रूप में जुड़ने का शवार प्रत किया है शूंदरलाल जी श्रगी श्रिमती शंतो श्रगी दिनेश जेन कुश्म जेन गाजिया वध जोर दार तालिवजा का शम्मान करें और गुणायतन से जिनने विशेश रूप से जिड़ने का शवाग प्रत किया है और इनके शम्मान के लिए मैं आमंतित करूँगा अतुल वहिया शम्मान का कारिकर शम्मान करें और आईए ललित पूर से बोश चलावक प्रिवार जिनने गुणायतन से बिशेश रूप से जुड़ने का आउशर शौभाग प्राप्त किया है मैं शम्मान सहत आपकी तारियों का सम्मान चाहूँगा और आमंतित करूँगा शिर्मती शुशीला जी, मनोज, शंजी, दीपक, लकी, अनिकेत, शाहिल, मैंक, शुधीर, जैन, ललित पूर जिनने गुणायतन से बिशेश रूप से जुड़ने का शौभाग प्राप्त किया और इनके शम्मान के लिए मैं आमंतित करूँगा शिर्मान प्रेमचन जी उपकार शागर और शिर्मान कापूर जी कोटा ये दोनों आएंगे हमारे शम्मान ने ललित पूर निवाशी उनका विशेश रूप से गुणायतन से जुड़ने का आउशा शौभाग प्राप्त ये दोनों आएंगे शवाई शिंगाई जैकमार जी परिवार के ये परियान है जोड़ात तालिवाजिकन का शम्मान करें जिनने गुणायतन से बेशेश रूप से जुड़ने का शौभाग प्राप्त किया है और आईए चलते हैं हम और आप टीवी चैनल का विश्विक्य प्राप्त वहुच अर्चिस शंका शमधान का कारिकम प्रार्म करेंगे और आज जिन मंडल पुन्याजकों को ओशर दिया जा रहा है उनके मंडल के नाम की घोष्टना करूँगा आप अपने स्थान में खड़े होंगे और आप अपनी होर से अपने परिवार से संकाओं का शमधान करेंगे मैं आमंतित करूँगा शल प्रतम शिरुमनि शन्रक्षक शिरिमान उत्तम चंजी प्रभादेवी अनोज अनराक शिंगई कटनी प्रतम प्रशन के लिए अपने स्थान में खड़े हो जावें बहुत बड़ा कुनवा है ये शेट परिवार का और इनके लि दिल्ली जी जी नमस्तू मराज जी हम चावल क्यों चड़ाते हैं फूल क्यों नहीं बहुत अच्छा सवाल है अपना नाम और बता दो तुम रनग रनाओ देखो हम भगवान के सामने अक्षत इसलिए चड़ाते हैं कि अक्षत की दो बड़ाते हैं कि दो बच्षत आ है एक तो वह दुबारा उपता नहीं है समझेए? ओं अक्षत दुबारा उपता नहीं है उसको बोएंगे तो उगए गाला है दूसरा वह उसके ऊपर का कवर हटा हो आता है नहीं शाधे तो जैसे हमारे वह उपर ये सरीर का में हट गया, ध़oud और ये अब पुनर जन्म का जो तक है, जन्म जरा से उपर उठना हम चाहते हैं, तो भगवान जिनोंने जन्म जरा मृत्तु को जीच लिया है, उनके चर्णों में हम अक्षत चाहते हैं, फूल नहीं, समझे है? नमउस्तु माराच जी जो बोलो, दूसरा.. ए भगवन नमोस्तु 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 ठीक है ए भगवन ये प्रस्न मेरा नहीं है मंगर मेरे परिवार के कुछ सदस्यों का है कि चतुर निकाय के देव होते हैं उनको देव संग्या है और अरहंत देव को अपन देव साथ गुरू की पूजा करते तो बोले उन देव में और इन देव में क्या अंतर है उनको आप सरलता से समझा दीजिए बहुत अच्छा देव शब्द के दो अलग-अलग अर्थ है जो दिब निधियों से कीडा करे वो देव दिब्यंते, कीडियंते, सर देवा जो कीडा रत रते वे देव हैं और ऐसे देव चतुर निकाय के देव होते हैं और देव का दूसरा आथ जो देदी, धमम, अथम, कामम, मुक्षम चर जो हमें धर्म, अर्थ, काम और मुक्ष देव तो हमारे बीद राग-देव अर्हंता पर्मात्मा उमारे जिये धर, मुक्षम – छारो पुरशात् प्रदान करते हैं इसलिए नंकी किवल वे देव है अपिल जिने हम देव कहते वे तो उन्की चर्णों की शेव करते हैं इसलिए देवा थी देव महराज जी वहाज जी हता है संभगे के लिए ? महराज जी लेकि वहाज को अपने बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए पेरेंस और क्या उपाय करें बहुत अच Mozart यूए और बच्छों को आने वाली पीडियों को आगे बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए ऐसी समय समय पर बड़े भड़े धार्मी कायों जन करके जन बच्चों के साथ आना चाहिए देखे, कितना अच्छा उत्सा है बहुत सारे लोगों ने मंडल लिए लेकि ये मंडल ऐसा है जिसमें चार पिधी तो मुझे दिखरी है साथ पांच वी भी हो सकती है चार है कि पांच वी भी है चार पिधी हर उम्र के लोग ज्यादा तर सीनिया सीटीजन मिलेंगे लेकिन मैं आप सबसे पुरह कहता हूँ आप चाहते हैं कि हमारी पिधीयों में धर्म का अनुराग बना रहे तो धार्मिक आयोजनों में अपने साथ उन्हें जोड़ना सुरू करे जो बच्पन से जुड़ जाते हैं यह कभी बिछुड़ते नहीं आज जिनके बच्चे हो गए मैं उन सब को जानता हूँ रागालों को गरे को वो बच्चे थे अब बच्चे वाले हो गए लेकिन बच्पन में जुड़े इसलिए आज वो अपने बच्चों को भी जोड़ रहे हैं तो सुरुआत यह होनी चाहिए ज़्यादा तर देखने में यह आता है कि मावाप अपने बच्चों की पढ़ाई लिखाई के उपर इतनी ज़्यादा प्रमुक्ता देते हैं कि बाकी सब बाते गाउन हो जाती है पढ़ाई लिखाई होनी चाहिए उसमें प्रमुक्ता भी होनी चाहिए लेकिन इतनी प्रमुक्तानी कि बाकी सब चीज़े छूट जाए उन्हें जगाईए और मैं अक्सर कहता हूँ बच्चों के हृदय में चार बाते बिल्कुल पेट से भर देनी चाहिए जनम से नहीं पेट से वो है पाप का डर फिर संवेदन सीलता धर्म की महिमा और अपने कुल का गारो ये बच्चों के हृदय में बच्चपन से बैठ जाए तो बड़ा होने के बाद उन्हें कहना नहीं पड़ेगा कि बेटा मंदिर जाओ माला फेरो या ये कर्म करो या वो कर्म करो वा स्वाप प्रेरणा से करे और जीवन को आगे बढ़ा सकेंगे इसलिए हमें बच्चों को आदेश नहीं आदर्स देना चाहिए हम लोग आदेश देते हैं ये करो वो करो वो करो नहीं उनके सामने एक ऐसा आदर्स उपस्थित करे कि बच्चे खुद खिचे चले आए आपके माध्धम से मैं सारी समाज को एक संदेश देना चाहता हूं धाद्मी कायोजनों और समाजिक उत्सवों में कारिकमों में आप अपने साथ बच्चों को जरूर लाएं ताकि बच्चों को इस बात का आभास हो कि हमारे और हमारे परिवार का समाज में स्थान क्या है हम उसे मेंटेन करके चलना है ऐसा करेंगे तभी उनके धार्मिक समाजिक संसकार और सरोकार बन पाएंगे ज़िए आप इन्हें भूल जाएंगे तो अपनी नई अलग दुनिया बना लेंगे जैसा कि जादारतर संभांत परिवारों में देखने को मिल रहा है वे परिवार बहुत भगशली है जिनकी चार-चार-पांच-पांच पीणिया एक साथ धर्मे के मार्ग में लगी भी है पूरा आशिरवाद है ऐसे ही आगे बढ़ाते रहो नमोश्टू मैराजी समस्त कोईला परिवार की तरह से सादर नमोश्टू मराजी मेरा क्वेस्टन ये है कि एक मानव जीवन को समाजिक और पारिवारिक दाइत्व के बाद और स्वेश्टम कैसे बनाया जा सकता है बहुत अच्छा सवाल है समाजिक और पारिवारिक दाइत्व के साथ मानव जीवन को स्वेश्टतम कैसे बनाया जा स्वाइम के उत्रदाइत को पूरा करते हैं स्वाइम का स्वाइम की प्रती जो उत्रदाइत उसे नभाए और वह है मनुष्य की आध्यात मे कुनती अपनी जिम्मेदारियां पूरी करो पारिवारी की सामाजी को भी विवस्ताइं उसे पूरी करो और धर्म के रथ पर सवार होकर अपने अंतिम लक्ष की तरफ बढ़ जाग सेयम ब्रत आराधन में अपना जीवन बिताते वे अंत सनलेखना समाधी पूर्वा करो बहुत जल्दी बेड़ा पार होगा नर्भाव का शार यही होगा हर किसी को यही भाव रखना चाहिए पहले हमने पुरानों में पढ़ा है कि राजा महराजा उनकी संतान योग होती जीवन के चौथे पन में दिक्षा ले लेते थे आज तुम दिक्षा नहीं दे सकते कोई बात नहीं कम से कम ब्रती बनकर सनलेखना पुरवक देहे बदलने का तो लक्ष रखो पहले से ऐसा लक्ष लेकर जो चलते हैं वे ही ऐसा सौभाग पाते हैं अनिता लोग अस्पतालों में आहें भरते वे मरते मैं आप सबसे कहता हूँ लक्ष बनाओ मुझे मरना नहीं है क्या बोल रहा हूँ? मुझे मरना नहीं है भेद ग्यान के साथ देह परिवर्तन करना है ये लक्ष लेकर के चलोगे तभी अपने नर्भाव को शार्थ बनाया जा सकेगा मुझे मराजी नमोश्तु मराजी मंडल नमबर दश शिमती गुणमाला जी एंसी जाइन सलहव दिली उसके मात तया रहेंगे मंडल नमबर ग्यारा गुणमाला जी एंसी शिरिवाँ जिनेत कुमार शिमती रश्मी आधि नितिंजय नुएड़ा मुझे 2 के चरणों में मंडल नमबर दस के तरफ से मैं, मेरी बेहन गुणमाला और इंद्रा सभी की तरफ से त्रह बार नमोश्तु गुरुवर अब प्रसनी हमारी बेहन करेगी मुझे सरी के चरणों में नमोश्तु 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 ओ बोलिये मुने स्री मेरे जिग्यासा ये हैं कि अधि कोई व्यक्ति या समाज या परिवार के कोई धार्मिक कारिय का संकर्प लेता है और उस कारिय को करने में विलम होता है या उस कारिय को नहीं करने के लिए भाव होते हैं तो उसमें उस व्यक्ति या परिवार समाज को कौन सा पाप का कर्म उदय है और जिस व्यक्ति ने संकल्प दिलाया है उस व्यक्ति पर क्या ब्रभा होता है कि उसके द्वारा दिलाया गया संकल्प पूर नहीं हो रहा है जिस व्यक्ति परिवार ने संकल्प लिया है उस संकल्प को करने के लिए क्या करें रहे हैं संकल्प पूर्ण हो नहीं सके देखिए आपका प्रशन लंबा है और जितना मैंने सार समझा उसे समेट कर आपकी बात का उतर दूँगा आपके पूछने का आज से मुझे ये प्रतीत होता है कि किसी धार्वी कारी के लिए किसी व्यक्ति ने कोई शंकल्प लिया और अपने शंकल्प की पूर्ती में वो बिलंब कर रहा है या नहीं कर रहा है इसका क्या दोश होगा पहली बात तो मैं आप सबसे कहता हूँ आप किसी भी प्रिकार का शंकल्प अगर लेते हैं चाहे वो ब्रत संकल्प हो या दान का संकल्प संकल्प को लो तो उसे पूर करने का लक्षे बना कर रखें उसे में रंच मात्र विलंब न करें कोशिच करनी चाहिए मैं अपने संकल्प को शिग्र शाकार करूँ उसमें किसी तरह की धील न होने दो समझ गया कई लोग हैं जो ब्रत संकल्प ले लेते हैं इधर लेते हैं उधर तोड भी देते हैं ये उचित नहीं इसी तरह बहुत सारे लोग हैं दानादी का संकल्प ले लेते हैं और बाद में भूल जाते हैं ये महान अनर्थ है कई लोग भूल जाते हैं कई लोग उसे लटका देते हैं, ऐसा कभी मत करना, जितनी दिरता और उदारता से आप संकल्प लेते हो, उतनी ही ततपरता और प्रतिबद्धता उसे पूर करने में भी दिखानी चाहिए, इसकी धिलाई का परिणाम बुरा होता है, इसलिए यथासिक उसे पूर करना चाहिए. नमस्तु गुरुवर, पस्चाता आप बोले गए सब्दुका ही हो, यह जरूरी नहीं, कभी-कभी समय पर नहीं बोलने का पस्चाता आप जीवन बर रहता है, माराजी हम अपने मन को इस वेदना से कैसे बाहर निकाले, कि इस समय पर बोल दिया होता तो कास ऐसा नहोता, यदि मनुश्य मुझे क्या बोलना है, कहा बोलना है, कितना बोलना है और कैसे बोलना है, काथ तो फिर हमें ज्यादा कुछ कहने की जरुवत ही नहीं पड़ेगी, यह पस्चाता आप किने करना पड़ता है, उन लोगों को जो सही बोलना नहीं जानते हैं, और समय पर बोलना नहीं जानते हैं, हमेशा बोलो वही जो सही हो, और बोलो वही जहां जरूरत है, यदि ये वाद ध्यान में रखें, तो पस्चावे की जरुवत नहीं पड़ेगी, और जो यहां सही हम नहीं रखेंगे, वो कितना भी पस पस्ता आते रह जाएंगे ओम मुडिवर मेरा तीसरा नहीं है मेरा मंदल नंबर दस की तरफ से कृष्चन नहीं है यह मैं गुणायतन की उसकी तरफ से पूछ रहा हूं मनीद्वेके चक्रण में समस्त गुणायतन परिवार का देवार त्रेवार नमस्तु गुरुवर अभी सिद्चत मंगनल विधान चल रहा है कई लोगों से रोज मिलना जुनला होता है कई पुराने नए लोग आ रहे हैं सभी लोग ये पूछते हैं कि गुणायतन कब तक तयार होगा पिछली बार आयते तब भी आपने यही कहा था उसके पिछली बार आयते तब भी यही कहा थ और जब मैं उनसे कहता हूँ या किसी से बात करता हूँ वह पिछली बार आपने कहता दान की राशी पूरी हो जाएगी वो तो अभी तक हुई नहीं तो उसका उनके पास कोई जवाब नहीं होता है मुरीशी कही बार लोगों ने मैं इसको अन्यता नहीं लें कोई भी कि लोग दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल की संकल्प लेते हैं और उसमें पूरा नहीं कर पाते हैं अब उससे कई परकार की दूधाएं उनको भी और हमको भी है मराश्री हमको यह है कि हम किसी चीज़ का प्लान नहीं कर पाते हैं हम सोच रहे हैं कि हमारे पास इतना रुपया एक साल में, दो साल में, तीन साल में आ जाएगा हम उसी साब से आगे कॉंटेक्टिंग कर लेते हैं फिर उसमें परेशा नहीं पैदा होती है और वो लोग उनकी हो सकता वास्तविक समश्या है हो मैं उनको कोई नहीं कर रहा हूँ लेकिन मुनिश्री जो जिसने दान दिया और हमारे पास ऐसे लोग है जो अभी बोला और हातों हात यहां से निकल के महां जाके देखे जाएंगे या पहले देखे आएंगे बाद में अपना यहां अभिवादन करवाएंगे दूसरी स्थिति है कि उन्होंने एक साल में दो साल में बोला तो वो एक साल दो साल जो निश्ची तवधी में दे जैते हैं कुछ लोग ऐसे कि दो साल के बिजा चार साल में देते हैं और कुछ लोग ऐसे या तो भूल जाते हैं या पिर हमारे यहां से बार-बार हम उनको निवेदन करते हैं तो भी उसमें कोई तरक्य या कोई नहीं होती है तो मुनिसरी दूदा है एक तो यह बताए कि उनको दान का पूरा उनको लाब कम मिलेगा कैसे मिलेगा और हम लोग की स्तिती में क्या करें देखे यह आपका सवाल नहीं है यह तो आपकी व्यता है और मैं आप सबसे कहना चाहूंगा जितनी उदारता से आप बोलते हो उतनी ततपरता से देने का भाव रखें समाज में कुछ लोगों की ऐसी प्रवित्तिसी बनने लगी है कि वे दान की घोशना तो कर देते हैं देते ने ऐसा करके वे अपने जीवन के साथ एक बहुत बड़ा अनर्थ कर लेते हैं हमें ऐसे कृत्यों से पूरी तरह बचना चाहे है हमने दान बोला तो जो राशी हमने बोल दी वो हमारे सिर का एक बोज बन गया दान बोलते समय आप अपनी स्थिति देखे दबाओं में दान कभी मत दीजे परिस्थियों को देख के रदान दीजे सबसे उत्तम दान होता है इधर बोला इधर दिया लेकिन कई लोगों की ऐसे स्थिति नहीं होती कि वो एक साथ बड़ी रासी दे सके तो एक समय सीमा का संकल्प लेकर लोग देते हैं तो उसमें छोटे छोटे किस्तों में बड़ी रासियां भी लोग देने में समर्थ हो जाते हैं और यह नुकुलता दातारों को देनी चाहिए लेकिन इसके लिए जब आप कमिट्मेंट कर रहे हैं उसी समय आपको अपनी कंडीशन रख देनी चाहिए कि मेरी आज जैसी पोजीशन रही और मैं इस दुनिया में रहा तो इस समयावधी में यह एमाउन दूगा यदि मेरी यात्रा यहीं पूरी हो गई तो आगे के लिए मैं जवाबदार नहीं हूँ और परिस्टियां बदल जाए तो मेरी कोई देनदारी नहीं है क्योंकि वक्त को किशी नहीं नहीं देखा पर उस समय जब आप कमिटमेंट कर रहे हैं उस समय आपको देखना चाहिए कि आज जो मैं कमिटमेंट कर रहा हूँ और दो साल तीन साल का समय ले रहा हूँ तो आज की पोजिशन के नुसार तीन साल की अवधी में वो कर पाऊंगा की नहीं अगर दिखता है कि नहीं इतना हम करेंगे और कर सकते हैं तो आपको कमिटमेंट करना चाहिए और तीन साल में करने की स्थिती तो चार साल का वक्त लेना चाहिए और आयोजको को भी घोशनाओं के आधार पर योजना नहीं बनाकर उनकी जिस इस्तर की घोशना उस इस्तर से योजना बनानी चाहिए कि एक आजमी ने बोला है तो आपको पता है पहली किस तब आएगी दूसरी आएगी तीसरी आएगी चौती आएगी उसी अलुपात से आप अपने खर्च के कारिकम को बनाएए और अपनी परियोजना को गती दीजिये तो इसमें कही कशना ही नहीं होगी और ज्यादातर लोग ऐसा करते हैं पर हाँ जैसा आपने बोला निश्चित आपका ही नहीं पूरे देश के सभी धार्मिक संस्था के प्रमुकों का यह नभव है कि बहुत जगह लोग बोल देते हैं बस बोल देते हैं देते हैं देते साल पंद्रा पंद्रा साल हो जाते हैं ऐसा करके भी लोग नहीं जानते कि अपने साथ कितना बड़ा धोका कर रहे हैं यह बहुत बड़ा धोका है चलावा है ऐसा मत करो तुम किसकी आगे कमिटमेंट की हो दे गुरु और धर्म के आगे जो संकल्प लिया है उसे तो जितनी जल्दी संभव है पूरा करो एक भाई जो कुछ ओबरिस्टिमेट काम कर लिया ओबरिस्टिमेट काम करने का अपने नाम तो बुरा होता ही है मैं अक्तर कहता हूँ अब उसका काम सब हैंग हो गया इसी बीच उसकी कई जिगा धर्मायतनों के लिए कमिटमेंट थे एक दिन मेरे पास आया उसने अपनी परिशानी कहते वे का मराज क्या करूँ सब काम ठपसा हो गया सारे आथ बंद गया मैं जहां पर था वहां एक मंदिर बन रहा था वहां भी उसकी एक बड़ी कमिटमेंट थी मैंने उसे एक वाक कहा कि देख गलती तेरी है गलत लीती अपनाई कुछ पैसा उसका फस गया था वो पैसा आजाएगा इसी कर आधा भावना पर किया था कि पैसा आएगा मैं कर लूगा हमने का एक काम कर सब से पहले तू भगवान का एकाउंट किलियर कर वहां का एकाउंट किलियर करेगा तेरे सारे एकाउंट किलियर हो जाएगा उसने का माराज आज आपने बहुत सही बात की है मैंने का देख देव द्रब तेरे घर में है तो अंत्राए कैसे टलेगा अंत्राए और बढ़ेगा इवेक्ति स्धालू था समझदार भी था उसने पंदरा दिन के अंदर जहां जहां के जो कमिट्मेंट थे उसने उसे पूरा किया और आप सुन करके आश्यर करोगे वही बंदा तीन महने बाद बोला महराज मेरा जो पैसा ब्लॉक था आना सुरू हो गया अधर मैंने क्लियर किया इधर काम हो गया क्यों यह तो अन्सराय है इधर अंसराय टलती जब शिचेशे बदल जाती है एक छोटा सा पत्थर का चट्फर की शिला हटती अंदर पानी का सोवा पूर जाता एंधर पानी का ता natidad तो अईसा ही कर्म है कर्म के हटते देर नहीं रखते ही, पल में बदल जाता है, इसलिए सभी लोगों से मैं कहूंगा कि कभी कोई कमिटमेंट करो, तो इस बात की तो प्रतिक्षाई ही मत करो कि सामने वाला मांगेगा तो मैं दूंगा, ये करदा लेकर जाओगे तो पता नहीं कितने भवों में द जो मैंने समय ताय किया है, उसमें देना है, तो देना ही कोई मांगे तो नहीं देना, मुझे चला कर देना है, क्योंकि मैंने स्वाप पेड़ना से ये कार किया है, और अपने हिद के लिए किया, अपने आत्मा के कल्यान के लिए किया, किसी के उपर कोई इहसान लादने के नहीं किया ये सोच मन में जखती है तो चीचे अपने आप आती है और कमेटमेंट आपका है तो आप परिवार को मत जोना क्योंकि कुछ उधारन मेरे शामने आए पिता ने कमेटमेंट किया और उनके सौवर्स पूरे हो गए मां है बच्चों ने संपत्ति हतिया ली पर दिया बच्चों के भरों से दान मत करना अपना दान देने का भाव रखना हाँ कहीं भी दान दे करके आओ तो जाकर अपने परिवार में सब को कहो कि मैंने ये दान बोला है और आगे ध्यान रखना मेरी जितनी भी ऐसेट और लाइबलिटी है उसमें ये भी है इसे पूर्ण करन की जिम्मेदारी तुम्हारी है वो करेंगे करेंगे करते भी है लोग बहुत सारे लोग करते तो जीवन का कोई भरुशा नहीं इन बातों को ध्यान में रखते हुए यदि काम किया जाए तो मैं समझता हूँ कहीं कटनाई नहीं होगी और लोगों को भी इस पर बहुत करें बताए गए हैं इनको आप धहार में रखिये इन्हें हलके पन में मत लीजे आगे चला कर कीजिए कई जिगा मंदिरों के पंचकर लानक में लोग भाग लिए और सौधर मेंदर भी बढ़ गये और बीश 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 बरस हो गए पैसे ही नहीं दिए मैं एक इस्थान म इस पंचके लालक में वेही लोग बड़ी बड़ी बोली ले रहे जिनका पुराना बखाया है अरे भाई कहां पुन्या कैसे फ़लेगा यहां उधारी जिनेंद भगवान को भी राजमान करें उधार में तु धार कहां होगा तो दानादी करते समें बहुत ही तदपरता का रखना चाहिए रुषिया निरूपकार करना चाहिए अरुषिया निरूपकार करना चाहिए बस अब दोई मेरे परिवार के आराद गुरू के चल्णों मेरा मेरे परिवार एवं प्राणी मात्र का बारंबार नमोस्तु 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 गुरुदेव हमने कोई धर्म की कोई बड़े बड़े ग्रंत नहीं पड़े और नाहीं कोई क्लास जोईन की हुई है आप और मिध्यात को पूरी तरह त्या करके, अपने जीवन को जीने का पूर्ण प्रयास करते हैं, लेकिन गुरुदेव हमने पाया है, कि इसमें हम बहुत अकेले पढ़ जाते हैं, लोग हमको दक्यानुसी, धर्मान कहते हैं, गुरुदेव मेरी शंका ये है, कि हमको सम्मित की र आप पर कोई टिपनी करता है, आप उससे उलस्ते हैं क्या, बोलिये, नहीं नहीं, आप तो अपना काम करते हैं, ऐसे ही, अगर मुझे तत्व ज्ञान मिला है, और मैं धर्म के पत पर आगे बढ़ रहा हूं, तो मेरे आखों के सामने केवल और केवल मेरा लक्ष होना चाहि यह और कोई दूसरी बात नहीं, मैं अपने लक्ष की पूर्ती के लिए आगे बढ़ो, इधर उधर मैं क्यों देखों, उनका काम वो जाने ही, यहां जो कुछ भी मैं कर रहा हूं, अपने लिए कर रहा हूं, कास उन्हें तत्य की समझ होती, तो वो भी ऐसा करते हैं, मेरा वाइकिस्थान पर चाति रुवाज चल रहा था, बहुत सारे लोग चार-चार महने चोका लगाते हैं, एक भाण जी अपने परिवार से ही चोका लगा रही थी, एक महानुभाव आ गए, वो उनके रिस्तेदार होते थे, अपना ज्यान देने दगे, कि आप लोग अपना वेष्ट कर रही, महन जी ने बड़ा बहुत अच्छा जबाब दिया, अतन्द बिनम्रता से कहा, ठीक है, यदि आपको ऐसा लगता है कि हम अपना टाइम वेष्ट कर रहे हैं, तो आप अपने टाइम का उपयोग करो, पर मेरा जिसमें इंट्रेस्ट है हम वही करेंगे, हम ग्यान मत दें, ऐसे लोगों के साथ न तो बहुत करनी चाहिए, नहीं ऐसे लोगों से उरजिना चाहिए, अपना रास्ता अपने हिसाब से बनाते वे आगे बढ़ना चाहिए, ओ, बुलो, मंडल नंबर बाराशे, श्रिमानी शंदक्चक, स्रीमान प्रेमचन जी, प्रेमी, कटनी, और साथ में मनोज कनोज, और सरस्तराओगी जी एक साथ, महारा के बाद 14 कर लो, महारा सरी, एक प्रस्त में भी करना चाहरा था, अगर आपकी अनुमती होता है, हाँ, बोलो, तो कैमरा तो इधर आगिया, वेट करो फिर करना, हो जाएगा वनी से, बोलो, हाँ, बोलो, महारा सरी के चरणों में, हमारे परिवार का, पूरी गुना समाज का, और बजरंगर चेतर कमेटी की तरफ से, साथर नमोस्तू, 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 महारा सरी, हम लोग, विवस्ताएं देखते हैं, मंदरों की, तो अक्सर हमने देखा है, कि कुछ नौजवान, या नए बच्चे, जो मंदर में आना चालू करते हैं, बैसे ही उनको लोह बाग, जो लोग क्रियाओं पर जादा ध्यान देते हैं, बो लोग, उनको टोकाटा की चालू कर देते हैं, तो उनको, उनका मनोबल बढाने की वजाए, उनको हतोत साहित करते हैं, उल्टा महराजी, तो ऐसे लोगों के लिए, आपके महराजी, मैं चाहूँगा, आपके माराजी, हमसे ऐसे नर्देश मिलें, जिससे और, क्योंकि दिन पर दिन, हमारे याँ बैसी मंदरों हों, निश्य सम्मान कर दे, एक बहुत अच्छे समाजी कार करता है, दोनों भाई, गुनायतन से भी जुड़े हैं, और ये बजरंगर के अध्रक्षें, इनके नेतरत में, वहाँ भब मंदिरों का निर्मान हो रहा है, और ये वखो भी कर रहे है, आपका कार संपन हो, ये मेरा आपने जो सवाल किया है, बहुत अर्थापूर्ण है, मैंने अनीक बार इस विशे में मारदर्शन दिया, पर मुझे लगता है, ये कतिपे लोग है, इनको सुधरना ही नहीं, ये मंदिर के मुकद्दम बन जाते, मुकद्दम समझते हैं ने, उनको लगता है कि बस जो कुछ है हमारे हिसाब से हो, मैं ऐसे लोगों से कहता हूँ, कि अगर कोई नया विक्ति आता है, युवा हो या कोई, तो हमें चाहिए कि हम उसे प्यार से प्रोथसाहित करते वे समझाएं, नकी टो का टाकी करें, एक संजन है, अबे उमन की उमर होगी लगवक शततर अशतर साथ की, लेकिर वो बड़े लोखप्री है, उनका काम, सारे युवाओं को लेकर जाना, और बच्चों को आगे करके उनको मंदिर में पूजा आवशेक कराना, अलक्स उनको सिखाना, और लोग कहते हैं, दादा जी हैं, हम इनको आनुकरन करेंगे, लोग आनन्द से उनकी जद भी करते हैं, एक लूप यह है, अजो है, तुमने ऐसा कर दिया, ऐसा कर दिया, यह उंगली दिखा कर जो बात करने की प्रवत्ती है, ऐसे लोगों से लोग भी दखते हैं, उनके कारें लोग छोड़ भी देते हैं, तो सभी लोगों से मैं कहूंगा कि नई पिढ़ी, अगर मंदिर आ रही है, थोड़ी बहुत गलती भी कर रही है, तो उस समय उसे नजर अंदाज करो, उन्हें कुछ समझाना भी है, तो जब उसकी पूजा आदी की प्रक्रिया पूरी हो जाए, दो तीन दिन उसको आने दीजे, फिर एक दिन धीरे से, पूजा नादी के आज तुम जैसे नौजवानों के मंदिर में रहने से, मंदिर हमेशा जवान बना रहेगा, हम बुड़े अब किते दिन के टिकेंगे, भविष्य तो तुम ही लोगों के हाथ में है, तुम ऐसे ही आया करो, और बस मैं चाहता हूँ, देखो ठीक, अभी शुरुवात, शुर मैं तुम अँचिन स्कते हैं, बोल एँ, बोल सकते हैं, पर इसा बोलोगे तो सामने वाले पर सकारात्मग् प्रभाव कि नहीं पढ़ेगा, बोलो और महराशरी बोलते हो, बोलते नहीं दंडा हाकते हो, अवह, भाई, तुम धरमी हो, पुलीस थोड़ी हो. अपने बात को ध्यान में रखो इन सब चीजों को जो ध्यान में रखते हैं वे ही आगे बढ़ते हैं गुरुदेव का एक हाई कुआ दादा बने हो दादा गिरी ना करो दादा बने हो दादा गिरी ना करो नीचे की लाइन भूर रहा हो तीसरी लाइन दादा बने हो दादा गिरी न करो आपे में रहो ऐसे कुछ लाए रहे दाइरे में रहो दादा बने हो दादा गिरी न करो दाइरे में रहो तो भाईया तुम बड़े हो तो तुम अपना दबदबा मत दिखा अपने बड़पन का पर्चे दो ताकि सामने वाला खुद तुम्हारा कायल बन जाए और तुमसे सीख कर तुम्हे अपना अदर्स बनाए तो ऐसा करे और दूसरा कुछ जगह हमने एक विवस्ता बद लिए कि स्थानपर में था वह यह समश्चा थी दो तीन महां से के कारण सब बिदखते थे वह एक ही बार अभिशेक होता था हमने का इरोच का जहमिला यह आदमी सुधरे गानी तो हमने क्या किया तीन अबेदियां थी तीन तल्ले में हमने उसके तल्ले को छोड़ दिया और उपर नीचे का अलग टैम बना दिया और कहा सब यूँआ यहां करना और वहां बहुत अच्छे सब वहां भीर लगी रती वहां वो तीन चार है पाच्वा कोई ढूगता नहीं कौन जाए उनका सामना करने लोग सवचते सबेरे सबेरे दिमाग खराब के ओपर हम तो भाव की सुधी करने के लिए आते तो फिर एक उपाई यह है कि यदी वो न मंदल नमर वारा से शरुनिशन रक्षक्स गिवान प्रेमचन जी प्रेमी रमेज जी दिनेज जी महन जी संजा जी अर्यन जी अप्छा जी हितंकर जी शमस्त कतनी परिवार और सात्मे मनोज कनोज और सरश रोगी उसके बाद ते आरेंगे मंदल नमर 14 से अर्विंदी जबल पूर मुनिश्री के चरणों में बारम बार नमुस्तु महरा स्री बोपाल से पटेल परिवार को आपने उनके पुत्र सुभम जी की चक्रवर्ती विवाई के लिए असीरबात प्रदान किया था और आपके उद बोधन से राकेश जी कर्रापुर वालों के छोटे मांगा है आपसे गुरु जी देवदय महासंग परिवार की ओर से भी राकेश जी और नौनिरपाचे कोशा द्यक्च अब सेख जी की तरफ से भी वारम बार नमुस्तु प्रस ने आये है गुरु जी कि समाजिक और धार्मिक संस्ताओं में पदादिकारी जो लोग बन जाते हैं उनमें कई बार ये देखा गया कि अपनी बातों को प्रभाव साली ढंक से नहीं रख पाते तो इसके लिए मार्ग दर्संदें कैसे अपनी बात को रखना चाहिए जिससे संस्ता का अहित नहों क इसके प्रिकार से पहले तो मैं उन सब को आशिरवाद दूगा जो चक्कवर्ती विवाहा के लिए आ गया है और मैं आप सब की जानकारी के लिए कहूंगा कि आने वाले चार और पास दिसंबर को इनके भतीजे का भी चक्कवर्ती विवाहा यहीं सम्मेश से कर देखा उनमें इनका एक तरफ से यह है दूसरे तरफ मुकेश धाना का परिवार है उनकी बिटिया है तो एक बहुत अच्छी बात है सागर से यहीं से चक्कवर्ती विवाहा हाओ प्रतवास तली की छात्रा रही है और इसके ही बाद दिशंबर महिने में ही शायद 15-16 दिशंबर क आसपार 17-18 मनोज बाकलीवाल जो इंदौर से है वे भी अपने पुत्र का यहां चकवर्ती विवाहा संपन कर रहे हैं वो गुनायतन के संदक्षक भी है यह एक बहुत अच्छी शुरुआत है एक सकारात्मक परिवर्तन है यही समाज के संभांत परिवारों के लोग इस त तरह का आदर सुपस्थित करना सुरू कर देंगे तो हमारी समाज में ब्यापता नेक कुरीतियां अपने आप दूर होगी और हमें इसे पोत्साहित करना चाहिए चकवर्ती विवाह को बिशिष्ट सामाजी कुमानिता मिलनी चाहिए क्योंकि इस तरह के विवाह में हमारा धर्म पलता है संसकार पलता है और पाप से हम बच पाते हैं जिसकी बहुत जरुवत है मेरा उन सभी परिवारों को बहुत बहुत आसिरवाद अब आपने पुछा धार्विक सामाजी कारुकर संस्थाओं में भाग लेने वाले लोग जिम्मेदार पद पर रहने वाले अबे बात को प्रभाव साली ढंग से नहीं रख पाते प्रभाव साली तरीके से बात को रखने की कला आपने मुझसे पूची है था नहीं तो मैं तो यह कहता हूँ कि भाईया अपना जीवन प्रभाव साली बना लो तो तुम बोलो या ना बोलो तुम्हारा प्रभाव अपने आप पड़ गाए प्रभाव साली तरीके से बात रखना और बात और सामने वाले के उपर अपने प्रभाव की अमी छाप छोड़ना और बात आप यदि कोई बात रखोगे तो उसका असर अलब कालिक होगा लेकिन आपके वेक्तित की जो छाप होगी वो दिर्ग कालिक होगी तो हमारा वेक्तित प्रभावशाली होना चाहिए और उसके लिए चार बते बता रहा है सबसे पहली बात अपने टीम को सास लेकर चलना चाहिए टीम भावना बनानी चाहिए पहली बात दूसरी बात औरों को प्रोथसाहित करके उन्हें आगे आने का आउशर देना चाहिए तीसरी बात अपनी क्रेडिट अपने पीछे वाले को देना चाहिए स्रेक खुद नहीं देना चाहिए मैं जो कर रहा हूँ वो मैं नहीं कर रहा हूँ मेरा तो चेहरा है पर मेरे पीछे की जो सक्ति है वो ये है मैं इनके बदावलत कर रहा हूँ यदि आपने उनको क्रेडिट देना सुरू किया उनकी पीट थप थपानी शुरू की तो निश्चित वे लोग आपके कायल बनेंगे और चौथी बात अपने कायरे को जबाब देही के साथ प्रतिबधता पूर्वक करना चाहिए पूर जबाब देही के साथ और प्रतिबधता एक कमिट्मेंट की तरह लेनी चाहिए किवल बोलना नहीं है जो हमने कह दिया वही कर दिखाना है ये सोच लेकर चले तो आपका प्रभाव अमिठ होगा फिर कभी किसे से कुछ कहने की जरुवत नहीं नमोस्तु ओम गुरुजी को त्रीवार नमोस्तु गुरुजी कटनी जैन समाज का भी सभी का आपको प्रति नमोस्तु गुरुजी मेरा पश्चन ये है कि बरतमान में जो समय चल रहा है हमारे जो तीठंकर और बिरप्रभू है वो सब भी तरागी है किसी प्रकार का कोई चमतकार नहीं दिखाते सभी भावनों से पूजा करते है पन्तो इस समय कुछ देखा जा रहा है कि हमारे हां की युवा पेड़ी जहां भी कोई चमतकार दिखा वहीं सिरी फल लेके चल जाते है इसके प्रतिय आप क्या संदेश देना चाहता हूँ मैं ये कुछ देखा आज की बात नहीं हर युक की बात है मैं तो एक ही बात कहता हूँ यदि इस तरह चमतकारों से दुनिया के काम होते होते तो दुनिया में इतनी समस्याईं क्यों होती लोग संयों को चमतकार मांगते है मैं इन पर बिल्कुल भरुशा नहीं करता और नहीं हमें ऐसे बातों पर रंचे मात भरुशा करना चाहिए विज्ञान और टेक्नलोजी का युग है ऐसे युग में ऐसे दौर में इस तरह की बातों पर भरुशा रखकर चलना मैं समस्ता हूँ अंद विश्वासी होने की पहिचान है और ऐसे अंद विश्वासी लोग कभी अपना कल्लान नहीं कर सकते जो लोग समस्कारों के चक्कर में इधर उधर भागते है जिस दिन उन्हें जीवन की वास्तविकता का ग्यान होगा उस दिन उन्हें सब समझ में आ जाएगा कि क्या जीवन का मूर है मैं लोगों से यही कहना चाहूंगा कि चमतकारों के पिछे भागने की जिगा अपने वेक्तित को चमकाना सुरू कर दो दुनिया तुम्हारे पिछे भागेगी तुम अभी चमतकारों के पिछे भाग रहे हो अपने वेक्तित को इतना चमका लो कि दुनिया तुम्हारे पिछे भागने को पागल हो उठे क्यों ना हम ऐसा प्रयास और पुर्शाद करे पर क्या करे अध्यात में ज्यान के अभाओं में लोग थोथे कर्म कांडों में उलच कर रह जाते हैं और जीवन का जो तत उन्हें हासिल होना चाहिए उससे बन चीट है मंदल लंबर 14 से गुनायत अंटरश्टी श्री अर्विन जी राजिया जवलपूर और इसके बाद तेहरेंगे मंदल लंबर 16 अठारा से श्री शीतर मल जी कमले जी सावला कोटा गुरुवर मेरी परिवारों के और से वम समझ छुलक महराजियों के और से नमोस्तू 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 हे गुरुवर विपत्ती में मन तूटता है बीमारियों में मन तूटता है और कोई विश्वास घात करता है तो मन तूटता है वियोग में मन तूटता है तो अपने मन को तूटने से हम बचानी के लिए कैसा सोचने जाए जिनसे भी मन तूटता उन घडियों में यदि आपकी अंदर सकारात मकताई आत्म ज्ञान हो कर्म शिद्धानत पर विश्वास हो और थोड़ासा धैर हो जाए तो मन उत्साहित हो जाएगा और कुछ करने की जर्वतिया मंदल नमर सुला और अठार से शितरमल जी मुनिवर के चर्णों में बारंबर नमुस्तूर है मुनिवर कहते हैं कि स्विकारता हमारे दृष्टी कौन को बदल देती है तो उसे स्विकारता को अपने जीवन में कैसे अपनाएं श्रिकारता को अपने जीवन में कैसे अपनाएब तक जब जब हमने श्रिकार किया और उसे हमें समस्छाओं का शमाधान मिला उनको सदे व्याद रखो और लक्षे रखो कि जहां चीजे मेरे नियांतरन से बाहर है वहां मुझे श्रिकार कर लेना है आपने आप शिवकारता बढनी शुरू होगा ओग मंदल नम्मर सुला अठारा उसके बद यारिंगी श्रिवति रंजिना विनोशेट विलाश्पूर नमूस्तू महराज जी महराज जी ये पंचम काल में हम जैसे यूवक धरम की प्रभावना कैसे करे और जैसे अभी हम भार पढ़ते हैं तो हमार को हर तरह के लोग मिलते हैं हर संगती के लोग मिलते हैं हर संगती के दोस्त मिलते हैं तो हम किन-किन चीजों का ध्यान रखे कि हम कभी भी हमारे धर्म से मतलब भटके निया हमारे जैन धर्म से बहुत अच्छा सवाल किया है मैं तुम युवाओं से एक कहता हूँ कि तुम लोग बहुत अच्छी पर भावना कर सकते हो यदि अपने आचार, विचार और बहवार को इस्थिर बना सको पहला काम मुझे कोई अधर्म नहीं करना है और तुम जैसे सभी बच्चों जो खासकर विद्यार थी हैं उनसे मैं कहूंगा अपने जीवन की एक सीमा रेखा कीचो समझ गया है? मुझे मध्ध मान समधू का शेवन कते ही नहीं करना है समझ गया है? और बिवाह पूर और ब्रमचर रखना है जो बिवाहित हो गया है उन्हें बिवाह एतर संबन्द नहीं रखना है यौन सदाचार का पालन करना है किसी भी प्रकार के अभक्षे बस्तू का शेवन नहीं करना है यदि इतनी बातों में दिड़ रह गये तो फिर ज्यादा कुछ कहने की आवशकतार अपेक्षा नहीं होगी रास्ता प्रसस्त होगा तुम भी बचे रहोगे और दूसरे लोग भी तुमसे प्रेरित होगे बैसन बुराईयों से बचा कर रखना एक बहुत ब़ली चुनोती है और जो इसमें शफ़र हो गया समझ लो उसने अपने जीवन को निहाल कर दे श्रीमती रेंजिना एक एक और है बोलो नमोस्तू महराजी महराजी मेरा प्रस्शन ये है कि अपन लोग मनुश्य तो हम लोग भगवान से ये मांगते है संसारी सुक मांगते है कोई पैसा दे दो ये दे दो और अपस्वास्त की बांगते है अपने को भगवान से क्या मांगना चीवत लोग भगवान से किवल मांग नहीं है तो कहो भगवान आप तो अपना इस्थान हमें दे दो मांगी तो भगवान तो देने को ते यार है वो तो करे तो भगवान मन जा मांगने में कन्जुशी क्यों करो हूँ समझ के चलिए हाँ नमस्त ओ मराष्या किदर मारेश्री आपकाल करना हाँ ऐसाँ आप छट्रीश गड़ तो नहीं आये हमारे पूरे छट्रीश गडवासी आपको बुलाने के लिए लाला आई थैं मैं पूरे छट्रीश गड़ की लोगों की तरफ से आपकी शीरी चरनो में बार बार नमन करती ह और चाहती हूँ कि आप इस पार 36 गड़ जरूर आएंगे हम सभी यहां से आपको लेने के लिए आएंगे यहां के पंच के लणक के बाद आप निस्चित आएंगे आचर शी से बोलेंगे कि हमारे गुरू को हमारे उस्तरब एक बड़ जरूर बेजो बिल्कुर जब आप वहां से बोल देंगे तो कहीं बोलने की जरूरती नहीं पड़ेगी और अच्छा है आप समय पर बोले और आपकी बोली पूरी हो इसी आशिरवाद के साथ आज के सत्र को परम पूझ गुरुदेव के चर्णों में नमन अर्पित करते वे यहीं पर विराम दे रहा हूं बोलिए परम पूझ आचार गुरुवासरी विद्या सागर जी जैए जैए